सोहले पॉप की दिवानों कैसे हो भाई हो आप सब शुरू करते हैं एमी वे बंटाय से तो भाई मिले थे रियाक्शन चैनल जुडवास से जुडवास ने एक क्लिप शेयर करी है उनका क्या कहना है आप लोग देख लिजिए नेक्स्ट अपडेट बेला की तरफ से तो बेला ने दो साल पहले राप डीमन को डिस करा था जिसका नाम था राप लेमन बेला ने तो वो गाना काफी पहले प्राइवेट कर दिया था बट अभी यूट्यूब की तरफ से और जिन्होंने नहीं सुना था उनको लग रहा है ल ज्यादा यूज होने लगा है, खेर कलमिंग का कहना है, ये जिस जिसको भी मिड बोलते हैं, वो ज्यादा क्यों कमाता है, और स्ट्रीम्स क्यों लाता है, वो हर एक रापर मिड है, जो डिस से नहीं बना, अगर आप उन्हें नहीं जानते हैं, हनी सिंग के साथ जरूर देखा होगा, वो शायद हनी सिंग के अंडर, साइन्ड है, खेर उनसे MC स्टैन के बारे में पूछा गया, उनका क्या कहना है, आप लोग देख लिजिए, MC स्टैन, वो भी तो एक तरीके से रापर ही है, उनके बारे में आपका क्या कहना है, क्योंकि वो भी उसी आप से मतलब पॉपुलर है, मैं जानता है, उनकी लांगुच्व को, मैं उनकी लांग्वच्व जादा समझता नहीं और उससे जाद क्नेक्ट नहीं करता, बट मैं देख के रहे हुई यह बहुत अच्छा कर रहे हैं अभी विट्बस भी जीते हैं और उनके कानों का मुझे अच्छा लगता है पर जो भी वो गाने में अपने बोलते हैं वो मुझे अभी तक मैंने उससे इतना कनेक्ट नहीं किया है बट जो मेरे दोस्त त्यार है हम सब लोग साथ उस पर वाइ जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है जाके जरूर से चेक करना तो बस यार इतना ही था मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बबाई